गोट गोट करमा मर गई, पूँचा कभी नहाल, देवी मा के जगराते, वो करवाते हर साल एक बात आओ, मा तो मा है, अम्बा मा तो मा है, लेकिन एक मा सब के घर पर है, जो हमारी जननी मा है उसको भी कभी भूल ना जाना, मा तो मा है, जगदंबा तो परामबा है, लेकिन माई बाप प्रतेक के घर पर जन्मते ही एक मा का दर्सन होता है, वो हमारी जन्म देने वाली माता होती है इसलिए सब को भूलेना उसको भी मत भूल जाना और तुम्हारी नवरात्री की पूजा तब तक सार्थक नहीं है जब तक माई बाप तुम्हारी मा का हाथ तुम्हारे सिर्फर नहीं है आप कितना भी नवरात्री की पूजा कर लो दुर्गा सक्त सती के पाठ जोत जलाओ ओम जय अंबे गौरी जय माता दी जय माता दी खुब खड़ताल कीर्टन गाओ लेकिन भैया तब तक अनुस्ठान की पूर्ती नहीं होगी जब तक तुम्हारी घर पर वेठी मा का हाथ नौ अच्छा नौ ही दिन क्यों होते कभी विचार किया दस क्यों नहीं होते आठ क्यों नहीं होते माई बाप नौ का अंक है पूर्ण का किसका पूर्ता का और अंक का पहाड़ा पढ़ोगे कट जाएगा नौ के अंक का पहाड़ा नहीं कटता जैसे आप आठ का पहाड़ा पड़ो, आठ दूनी सोला कितना, छै और एक साथ हुआ आठ तिया, चौवीस चार और दो कितना हुआ छै हुआ, लेकिन अगर आप नौ का पहाड़ा पड़ोगे तो उसमें अंक जों के तियों आएंगे आप अगर पड़ो, नौ दूनी, अठारा तो आठ और एक नौ तिया सत्टाइस साथ और दो नौ चौको छत्तीस तीन और छै नौ पंचे पैंतालीस, पांच और चार नौ छक्के चंवन फिर पांच और चार कितने? नौ सत्ते त्रेशट छै और तीन नौ अठे बहत्तर, साथ और दो नौ नम्मा एक्यासी आठ और एक और नौ धाम जीरो हटाओ सो फिर नौ ये अंक कहीं नहीं कट रहा पूरी पहारा में आप पढ़ियेगा पूरा का पूरा पूर है इसलिए माई बाप जिन्दगी में हम लोग मा के गर्ब में भी नौ महीने तक रहते हैं और नौ माहे तक गर्ब में रहते हैं उस नौ माहे के गर्ब का करजा अगर चुकाना है तो नौ रात्री में मा अंबा को मनाना है मा, अम्मा को मनाना है इसलिए हमने चौपाई चुनी क्या नाम उमा अंबिका भवानी सुन्दर सहजे सुसील सयानी नाम उमा अंबिका भवानी सुन्दर सहजे सुसील सयानी अच्छा एक बात आए नवरात्तरी के बात क्या आता है? दसेरा आता दसेरा किसका प्रतीक है? विजे का जो नौ दिन तक माता रानी के चरणों में उपासना करता है वो इस संसार की माया पर विजे प्राप्त करनेता है माधर का हो जाता है और दसेरा में किसका बद हुआ था? बोलिये किसका हुआ था? अभी दसेरा आएगा तो जगए जगए रामर को जलाये जाएगा बिचारे को अग लोग भी कितने बिचित रहे हर साल जलाते है रामड इतना खतरनाक आदमी हर साल फिर खड़ा हो जाता, लेव और गुज्रात के आदमी इसे बड़े-बड़े फटाका मारते है बड़े-बडे बम है, ठ्याम रामड हमीले साल फिर मिलेगा, लेव अब मारो, रामड कितना खतरनाक है इतने सालों से जल रहा फिर भी रामण कभी आग तक मरा नहीं क्यों? क्योंकि हम लोग बाहर के रामण को हर बार मार रहे भीतर के रामण को जिस दिन व्यक्ति मारना प्रारम कर देगा दुबारा जलाने की आव सकता नहीं पड़ेगी एक बात आओ महराजी पुझ गबर से जहां गबर पहाड़ पर मातारानी के साधक है सभी आचार बराज माने महराजी एक प्राथना हो जैसे रा आता है न तो सब लोग कहते हैं महराज अंधर की बुराई को मारो अंधर की किसको मारो? रामड रूपी बुराई को मारो ऐसा कहते न हम थोड़ा उल्टा बोलते हैं हम कहते अंधर की बुराई को मत मारो अंधर के रामड को मत मारो अंधर के राम को जगाओ रामड अपने आप मर जाएगा रामड को मारने के लिए अपनी उर्जा मत लगाओ राम को जगाने के लिए अपनी उर्जा लगाओ माई बाप जो नवरात्री में साधना करेगा उपासना करेगा उसके भीतर दसमें दिन राम अपने आप जाग जाएगे क्या हो? जब हिमवान के घर पर अमबा प्रकट हो सकती है तो तुम भी नौ दिन अपने मन को पवित्र करेओं पहला दिन किसका है? पर्थमम सेले पुत्री चा मा सेले पुत्री का पहला दिन है अब पहले दिन सेले पुत्री माता की जो साधना करता है वो जो कामना करता है उसे फ्राप्त होती है दूसरे दिन किसकी पूजा दूसरे दिन मा ब्रह्म चारणी की पूजा ब्रह्म चारणी की पूजा करने बाले साधक को सांती मिलती है तीसरे दिन किसकी पूजा होती है आज तीसरा दिन था आज के दिन मा चंद्र घंटा की पूजा होती है जो भी चंद्रगंटा की पूजा करता है मा के मस्तक पर चंद्रमा है चंद्रमा मन का देवता है मन की स्थिरता होती है चौथे दिन किसकी पूजा होती है चौथे दिन होती है कुस्मांडा मता की पूजा कुसमांडा माता की पूजा करने से क्या होता जो भी साधप मा कुसमांडा की पूजा करता है भैया उसकी आयू बढ़ जाती है आयू में ब्रद्धी होती है दीरगायू बड़ा दीरगायू होता पंचम दिवस किसकी पूजा पंचम दिवस होती मा इसकंद माता की पूजा इसकंद माता की पूजा करने से क्या होता इसकंद माता की पूजा करने से मोक्ष की प्राप्ति होती मोक्ष का मतलब मर नहीं जाएगा आदम एक आदमी से हमने कहा काओ भीया मोक्ष पाने का उपाय कर बोले महराज अब यह हमें विवाही भी करना, बहुत जिंदा रहना है अरे हम न का ठटरी के बरे मोक्ष का मतलब मरना नहीं है सुखम चा दुखम चा भबा भबव चा लाभा लाभव जया जयाव मोक्ष का मतलब है सुखम और दुखम जो समर है सुखम जिसे प्रसनता ना हो दुखम जिसको कष्ट ना हो सुख आबे तो भगवान को धन्रबाद दे करके कहें प्रभू आपको समर्पित और दुख आबे तो मन में सोचें यह हमारे पाप कम हो रहे हैं ऐसी जिन्दगी को ही मोक्ष कहा जाता है तो पंचम दिवस जो भी इसकंद माता की पूजा करता वो मोक्ष पाता छटमे दिन किसकी पूजा होती छटमे दिन होती मा कात्याईनी की पूजा किसकी पूजा मा कात्याईनी की पूजा कात्याइनी माता की पूजा करने बालों को दो प्रकार से लाब मिलता धर्म अर्थ काम मोक्ष ये चारोत पुर्शार्थ मिलते लेकिन कात्याइनी माता की पूजा करने बाले साधक को एक और लाब मिलता जिसका विवाय ना हो रहा हो साधी में बैसे तो ठीक है जिनकी साधी हो गई उनसे हाल चाल पूछ करके साधी की अरजी लगानी चाहिए लेकिं फिर भी मन में उक्षा है साधी के लड़ू बड़े खतननाक होते हैं जन्नोंने खा लए वो भी पस्ता रहे जन्नने नहीं खाये वो भी पस्ता रहे रोदोनों रहे हैं देखें फिर भी मन में सुरुद्धा है मंगल काज में बड़ी रुकावट है तो जो भी छटमे दिन माता कात्याईनी की साधक पूजा करता है उसके रुके हुए मंगल काज की माता कात्याईनी पूर्थी कर देती है अच्छा साथमे दिन किसका है साथमे दिन मा काल रात्री की पूजा होती है काल रात्री की पूजा करने से क्या होता जो भी साधक मा काल रात्री की पूजा करता उसके घर पर कैसी भी बाधा हो भूत प्रिक की बाधा हो कुछ भी घर में नहीं टिक पाती है ये काल रात्री माता की पूजा करने का लाब है अच्छा आठमें दिन किसकी पूजा होती अश्टम दिवस महागौरी की पूजा होती है महागौरी की पूजा करने से क्या होती दो लाब एक तो धन का लाब होता दूसरा रूप का लाब होता आकरशन जैसे प्राप्त करना हो वो महागौरी की पूजा करे और नौम दिवस किसकी पूजा होती नौमे दिन माता सिध्य दात्री की पूजा होती सिध्य दात्री की पूजा करने बाले साधक को क्या मिलता सिद्ध दात्री की पूजा करने बाले साधक को रिद्धियां और सिद्धियां प्राप्त हो जाती है इस प्रकार जो नो दिन अलग-अलग देवी की उपासना करता है उसे अलग-अलग फल प्राप्त होते हैं और हम तो एक ही बात कहेंगे मा से कुछ मत मांगो मा से तो के बला मा को मागो